हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः नए वीडियो के साथ सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुलसी के पौधे के बारे में। दोस्तों, तुलसी को धार्मिक के साथ-साथ एक पवित्र पौधा भी माना गया है। अगर हम बात करें हेल्थ बेनिफिट्स की, तो दोस्तों आयुर्वेद के हिसाब से ये पौधा हमारी सेहत के लिए भी काफ़ी लाभदायक होता है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि तुलसी के पौधे की केयर कैसे करें, उसमें कौन-कौन सी फर्टिलाइज़र का यूज करें और ठंड के मौसम में तुलसी को मरने से कैसे बचाएं। इसके अलावा यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से पहुंच सके। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे कि तुलसी के पौधे को कौन सी मिट्टी में लगाना चाहिए या हमें इसको किस तरीके से तैयार करना चाहिए। तो सबसे पहले हम 50% गार्डन सॉइल लेंगे, 20% कोकोपीट लेंगे, 15% रिवर सैंड लेंगे एंड 15% आप वर्मी कंपोस्ट भी मिला सकते हैं, जिससे आपका पौधा हमेशा हरा भरा रहेगा। दोस्तों, तुलसी के पौधे के मरने के दो मुख्य कारण होते हैं, जिसमें पहला कारण यह है कि तुलसी के पौधे के ऊपर उगने वाला सीड्स या फ्लावर कह सकते हैं, वो हमेशा तुलसी के ऊपर यदि लगा रहेगा तो उसके ड्राई बैक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए हमें कैंची की सहायता से उसके फ्लावर को इस तरीके से हमेशा कट करते रहना चाहिए, जिससे तुलसी में नई नई ब्रांचेस आती रहेंगी और पौधा हमेशा हरा भरा रहेगा। दोस्तों, तुलसी के पौधे को मरने का दूसरा मुख्य कारण है कि हम तुलसी के पौधे को डायरेक्ट कोहरे के संपर्क में रहने देते हैं, जिस कारण कोहरा डायरेक्ट यदि तुलसी के पौधे को लगता है तो हमेशा वो धीरे धीरे ड्राई हो जाता है, उसकी पत्तियां झड़ने लग जाती हैं और वो धीरे धीरे सूख जाता है। दोस्तों, तुलसी के पौधे को नवंबर से लेकर फरवरी तक डायरेक्ट सनलाइट में रखना चाहिए, लेकिन जनवरी के मौसम में जब कोहरा पड़ने लग जाए तब हमें इसे किसी भी शेडेड एरिया के अंदर रखना चाहिए। यदि आपका पौधा आपके आंगन में डायरेक्ट ज़मीन में लगा हुआ है तो आपको इसे किसी भी पॉलीथीन कवर से नाइट में कवर कर देना चाहिए, जिससे आपका पौधा सुरक्षित रहे। तुलसी के पौधे को हमेशा हरा भरा रखने के लिए हमें पानी का ध्यान रखना चाहिए कि ओवर वाटरिंग भी ना हो और पानी, पानी की किसी की कमी भी ना हो। ठंड के मौसम में हमें 2 से 3 दिन छोड़कर एक बार वाटरिंग करना चाहिए ताकि हमारा पौधा सुरक्षित रहे।